नमस्कार, capital tv का प्राइम टाइम शो देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। Arvind Kejriwal के शीश महल के अंदर Swati Maliwal के साथ हुई मारपीट और बदसलूकी के मामले में जांच तेजी से आगे बढ़ रही है। मामले की जांच के लिए एसआईटी का गठन भी कर दिया गया है। तो वहीं Delhi Police केजरीवाल के चहेते पीए आरोपी Bibhav Kumar को मुंबई लेकर गई है। पुलिस का कहना है कि बिभव ने आईफोन फॉर्मेट करने से पहले उसका डेटा मुंबई में किसी व्यक्ति या डिवाइस को ट्रांसफर कर दिया था। उसी डेटा को हासिल करना है, डेटा को रिट्रीव करने की पूरी कोशिश है और जैसे ही डेटा पुलिस के हाथ लग जाएगी वैसे ही कई बड़े-बड़े खुलासे होंगे। अब जांच की आज मुंबई तक पहुंच गई है तो केजरीवाल की मुसीबत बढ़ना तो लाजमी है। तो वहीं अब इस केस में दिल्ली के एलजी की भी एंट्री हो गई है। दिल्ली के उपराज्यपाल डॉक्टर वी के सक्सेना ने Swati Maliwal से फोन कर बातचीत की और सीएम आवास में हुए इस घटनाक्रम पर नाराजगी जताई है। एलजी की तरफ से बयान भी सामने आया। उन्होंने केजरीवाल की चुप्पी पर सवाल खड़े किए हैं। तो स्वाति केस में एलजी की एंट्री और जांच की आंच कैसे पहुंची मुंबई, इस केस से जुड़ी ताजा जानकारी आपको देंगे। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
जांच की आंच मुंबई कैसे पहुंची है?
देखिए, मुंबई तो पहुंचना ही था क्योंकि एसआईटी को, पुलिस को साक्ष्य की आवश्यकता होगी। बाकायदा यह साबित करना होगा पुलिस को, एसआईटी को, कोर्ट के अंदर कि उन्होंने जो केस दर्ज किया, जो जो धाराएं लगाई, वो कानून की दृष्टि से सही है और तभी इनको सजा मिलेगी। बहुत सारी चीजें ऐसे होती है कि जो सबूत तो होता है लेकिन वो इनक्रिमिनेटिंग evidence उसको नहीं माना जाता। तो आजकल तो डिजिटल जमाना है, तो कुछ चीजें जो है वो बयान पे, कुछ वीडियोस के ऊपर, कुछ डिजिटल और कुछ जो आरोपी है या फिर जो भुक्तभोगी है उनके बयानों और उनके आधार पे ये सारी चीजें की जाती है। मामला महिला से जुड़ा हुआ है तो आप ये समझ लीजिए कि ऑलरेडी विभव बाबू जो है परेशानी में है, केजरीवाल भी परेशानी में है, क्योंकि आप देखिए दो तीन चीजें तो हो गई। आपके घर में चीख चिल्लाहट, कोई अबला, कोई महिला, कोई लड़की, वो चीख चीख के मदद की गुहार लगा रही है, आप घर में बैठ के आपको मालूम तक नहीं पड़ रहा है। तो कई सारे सवाल जो है केजरीवाल से भी पूछे जाएंगे।
अब मुंबई इसलिए गया है मामला क्योंकि भाई साहब दिल्ली में कांड करके केजरीवाल फिर उनको लेके चले जाते हैं लखनऊ, लखनऊ से अमृतसर, अमृतसर से मुंबई, मुंबई से दिल्ली आते हैं। तो जो आईफोन है, आईफोन के अंदर का जो डाटा कहाँ है, पुलिस को शक है कि मुंबई में इसे जब जहां फॉर्मेट किया गया वहां इसके डाटा को डंप किया गया है, किसी को दिया गया है। तो वो जांच तो अपनी जगह पे है। लेकिन आज Swati Maliwal ने एक रास्ता दिखाया है कि ये लड़ाई किधर जा रही है। दो बातें ऐसी कि जो Aam Aadmi Party के बारे में एक विचित्र तरह की तस्वीर जो है वो ड्रॉ करता है। Swati Maliwal का कहना है कि Aam Aadmi Party के नेताओं को फोन कर करके पूछा जा रहा है कि कोई Swati Maliwal का प्राइवेट वीडियो है, कुछ ऐसा प्राइवेट वीडियो है कि जिसको लेकर के वायरल करके इनकी इमेज को खराब किया जाए। माने राजनीति किस स्तर पर चली गई है भाई, अलग-अलग रास्ता हो गया है इस केस की वजह से, तो कम से कम एक डिग्निटी रखो। Swati Maliwal ने ट्वीट करके कहा। दूसरी चीज, Swati Maliwal के परिवार के लोगों की कार के नंबर प्लेट्स को दिखा दिखा करके आप उनकी जान के ऊपर खतरा डाल रहे हो, ये किस तरह की बात है? कल तक ये लेडी सिंघम थी, पूरा ट्वीट करके उन्होंने बताया है और एलजी साहब से बातचीत हुई है। लेकिन आज एक बात और हुई, केजरीवाल तो संडे को मेरे पीए को जेल में डाल दिया, मेरे पीए को जेल में डाल दिया, ये कर रहे थे। आज फिर वो अवतरित हुए। भाई Swati Maliwal के बारे में कब बोलेंगे आप? एक शब्द तो बोलना चाहिए।
एलजी ने भी इस पर सवाल खड़े किए हैं।
बिल्कुल चुप्पी है, क्यों नहीं बोल रहे आप? आपके घर, भाई घर आपका, पीए आपका, सांसद आपका, दोस्त आपका, सहकर्मी आपका, मिलने आए आपसे, तो फिर आप चुप्पी साध रखेंगे? और पार्टी के लोगों को फोन दिया जा रहा है कि भाई कोई प्राइवेट वीडियो निकालो Swati Maliwal का, ये स्तर हो गया है। कहते पढ़े लिखे लोग हैं, अब देखिए, बहुत सारे लोग हैं, मैं आपको एक बात बताता हूं। इस तरह के केस मुकदमे, लड़ाई, जेल, सब कुछ हुआ। एक classic case, just remember it. Chidambaram और सुब्रमण्यम स्वामी के बीच की कहानी आप जानती ही हैं। उनके कंप्लेंट के ऊपर जेल भी गए, सब कुछ गए। एक बार एक पत्रकार ने सवाल पूछा चिदम्बरम से कि तो आपके पीछे पड़े हुए हैं, कभी आपने सुना कि कांग्रेसी लीडर जो है भाई इनके चक्कर में बेल लेना पड़ा सोनिया गांधी, राहुल गांधी, बाकी लोगों को। सुब्रमण्यम स्वामी का केस है 2011 में, उसमें सरकार थी उनकी। कभी आपने सुना कि भाई सुब्रमण्यम स्वामी को कोई पीट दिया, कोई ये कर दिया, कोई वो कर दिया? नो। चिदम्बरम ने कहा कि देखिए उन्होंने हमारे खिलाफ केस किया है, लेकिन बड़े सभ्य तरीके से वो अपनी लीगल लड़ाई लड़ रहे हैं। किसके बारे में कहा? सुब्रमण्यम स्वामी, जिसकी वजह से वो जेल चले गए। और आप देखो, ये लोग कांग्रेस को गालियां देते हैं, लेकिन हरकतें इनकी देखिए। कल तक जो आपके लिए लेडी सिंघम थी वो आपके बारे में क्या मूल्यांकन कर रही है ये देखिए। लेकिन चतुर चालाक तो केजरीवाल है ही, मामले को घुमा दिया राजनीति कि देखिए हम हमें बर्बाद करने की कोशिश की जा रही है, सबको जेल में डालने की कोशिश की जा रही है। और आज तो इंतहा कर दी उसने, कहा ये जो अमित शाह है ये दिल्ली वालों को गाली दे रहे हैं, पाकिस्तानी कह रहे हैं, झूठी बात। अमित शाह ने क्या कहा? अमित शाह ने कहा कि राहुल बाबा और केजरीवाल उसको हिंदुस्तान में कम पाकिस्तान में ज्यादा समर्थन है। ये बात तो है ही, वहां से
तो क्या गलत कह दिया? ट्वीट्स भी तो आते हैं जी,
ट्वीट्स आ रहे हैं, लेकिन उसको घुमा दिया इसने, कहा कि भाई दिल्ली वालों को पाकिस्तानी कहा जा रहा है। और सारे लोग देखिए, कोई कोई इस पर चर्चा हो रही है कि भाई झूठ बोला, सफेद झूठ बोल रहा है। और क्यों अमित शाह को टारगेट किया जा रहा है? अमित शाह गुस्से में, वो करे केजरीवाल अभी तो सिर्फ एक केस की ही इन्वेस्टिगेशन में शराब घोटाले, अभी सात सात घोटाले अभी बाकी है। और एक और चेतावनी दी, साफ साफ कहा स्टेज से कि अपने राजनीतिक जीवन में हमने अरविंद केजरीवाल जैसे निर्लज्ज व्यक्ति को नहीं देखा। बाकी सारे लोग जेल गए इस्तीफा देकर के, ये जेल में हुआ तो, लेकिन उन्होंने कहा क्या, ये तो अलग बात हुई, लेकिन मूल बात गृह मंत्री अगर ये बात कह रहे हैं तो इस कथन में कुछ वजन जरूर होगा कि चार तारीख को रिजल्ट आएगा तो ये जो फेविकॉल लगा करके बैठे हुए हैं केजरीवाल कुर्सी के साथ, वो उखड़ जाएगा।
मतलब चार तारीख को होगा एक्शन, रिजल्ट आने के बाद एक्शन शुरू।
जी, होना भी चाहिए।
अब इसलिए ये वहां वीडियो बना करके केजरीवाल कह रहे हैं कि देखिए अभी आप प्रधानमंत्री नहीं हुए। अरे भाई, अमित शाह को आप डराएंगे? आप योगी जी के बारे में कहानी कह रहे हैं कि भाई नहीं, चुनाव के बाद आपको निपटा दिया जाएगा। अरे जिस तरीके से आपने मनीष सिसोदिया को निपटाया, भाई आपने तो मनीष सिसोदिया जब जेल गया तब आप बीजेपी का दफ्तर को घेरने के लिए बाहर नहीं आए। ये विजय नायर को जब गिरफ्तार किया गया तब आप बाहर नहीं आए। ये सत्येंद्र जैन को जेल में डाल दिया तब आप बाहर नहीं आए। इस विभव में क्या खासियत है ये बताने का कष्ट करेंगे कि आप सारी मर्यादाओं को छोड़ के आप इतना 45 डिग्री टेम्परेचर में आप सड़क पे आकर के आप जो है वहां पे धरना प्रदर्शन करने में लग गए, तो ये तो मिस्ट्री खुलेगी। लेकिन एक जो बड़ा मसला फंस रहा है Arvind Kejriwal के लिए, इस पे कोई चुप्पी नहीं है। कोई मैंने कोई बताए कि कोई साजिश हो रही है। पहले तो उस दिन दे दिया था इसने ऑपरेशन झाड़ू है कि पीएमओ से प्रधानमंत्री से मिल के आने वाले व्यक्ति ने जो है वो कहानी सुनाई। मैं देख रहा था भाई, कपिल मिश्रा भी तो इन्हीं लोग साथ थे पहले, तो कपिल मिश्रा भी आजकल कहानी सुना रहे हैं, कैंपेन कर रहे हैं। तो वहां जो कैंपेनिंग में कहानी सुना रहे हैं कि भाई हमें भी किसी ने, तिहाड़ जेल के एक अधिकारी ने बताया कि रात में सोता सोता जग जाता है केजरीवाल, कहता है कि अमित शाह, अमित शाह, अमित शाह, वो चिल्लाते हैं। तो कहानी का दौर चलेगा। आपको प्रधानमंत्री से मिलके आने वाले लोग आपको कहानी सुना रहे हैं, तो अब बीजेपी वालों को भी कहानी जो है सुनने को मिल रहा है।
खैर, ये तो वार पलटवार हो गया है। केजरीवाल को झूठ बोलने की आदत है, किसी भी चीज़ों पे शर्म नहीं आती, ये सब तो जग जाहिर है। अभी भी वो लगातार झूठ बोल रहे हैं। लेकिन इस स्वाति मालीवाल के केस में दिल्ली पुलिस विभव को मुंबई लेके पहुंची है, वहां पे क्या-क्या होगा?
देखिए, वहां पे जहां जहां जिस जिस लोकेशन पे वो गए, वहां वो कहां रुके, किससे मिले, ये सारी चीजें वो डिटेल में पूछताछ से उनको ड्रॉ किया गया है। प्लस उनके फोन लोकेशन, चूंकि जब फॉर्मेट किया गया तो लोकेशन ऑन था, लोकेशन ऑन करने के बाद ही उसको फॉर्मेट किया गया है। तो कहां फॉर्मेट किया गया, किस व्यक्ति से आप मिले, कौन-कौन लोग थे, तो ऑब्वियस सी बात है कि वहां एक अलग चेन ऑफ इवेंट्स का जो है वो जन्म होगा और उसको खंगालेगी पुलिस उसको। हालांकि देखिए, अगर जो मूल बात है, अगर आपके दिल में चोर नहीं है, आपसे कोई फोन मांगेगा आप दे देंगे, भाई ले लो फोन, लेकिन उस फोन का पासवर्ड नहीं बताना, फोन को फॉर्मेट कर देना, वो इसलिए किया जा रहा है क्योंकि उसमें तो केजरीवाल के तमाम काले चिट्ठे होंगे। वो पीए बनकर के घूम रहा है तो किससे किससे बात हो रही है, कहाँ कहाँ बात हो रही है, देश विदेश, कौन नेता बात कर रहा है, कौन सा संगठन बात कर रहा है, पाकिस्तान में बात हो रहा है, बीजिंग में बात हो रहा है, ढाका में बात हो रहा है, कहाँ किससे, ये सारी चीजें भी सामने आएंगी। प्लस कई सारे मैसेजेस होंगे, वो भी सामने आएगा, कौन क्या मदद कैसे क्या कर रहा है, क्या खेल चल रहा है। और इसीलिए शायद, क्योंकि मनु सिंघवी साहब शायद इनको, इन लोगों को मना कर चुके होंगे कि अब फोन डिस्ट्रॉय मत करना, बेल लेने में बड़ी दिक्कत होती है।
ऐसे ही शराब घोटाले में 175 फोन टूट चुके हैं,
हाँ, तो वो फोन डिस्ट्रॉय मत करना, बेल में जो है दिक्कत होती है। अभी जो है तो नया टेक्निक भाई फॉर्मेट कर दो, तो हाँ डेटा उड़ा दो।
डेटा उड़ा दो।
तो भाई आईटी से पढ़े हुए हैं तो कोई कंप्यूटर इंजीनियर होगा, सॉफ्टवेयर इंजीनियर होगा, जान पहचान का कोई बड़ी कंपनी का, तो शायद इसी सुराग को ढूंढने के लिए दिल्ली पुलिस विभव को मुंबई लेके गई है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
तो Aam Aadmi Party की राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल के मामले में हर रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं। मालीवाल के साथ मारपीट करने के आरोपी Bibhav Kumar ने अपना फोन फॉर्मेट कर दिया था। पुलिस अब इस फोन में मौजूद डेटा के बारे में पता लगाने की पूरी कोशिश में जुट गई है। पुलिस ने यह भी बताया कि सीएम हाउस में लगे सीसीटीवी से छेड़छाड़ की गई है। घटना के समय का सीसीटीवी ब्लैक शो हो रहा है, पर अगर फोन का डेटा पूरा रिट्रीव कर लिया जाता है तो जाहिर है एक नहीं बल्कि सौ राज खुलेंगे। अब देखना होगा इस केस में और क्या-क्या नए-नए खुलासे होते हैं। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital tv. नमस्कार।